हेलो स्टुडेंट वेल्कम बाक तो आवर चानल आज हम लोग बात करेंगे एक्स्टरनल कम्युनिकेशन के बारे में उसके एडवांटेश और दिसएडवांटेश के बारे में उसके यह स्टार्ट करते हैं एक्सटरनल कम्युनिकेशन बिजनेस बिल्ड़ अप करने के लिए हमें बहुत सारे कम्युनिकेशन बाहर के लोगों से भी करना होता है अक्चली वह बहर के लोग होते तो ज्रूर है लेकिन हमारे बिजनस से पुरी जरीवेस से connect होते हैं जैसे शेर होल्डर से ठीक तो यह भी हमारे इंवेस्टरस हैं जो हमारे कम्युनिकेट कर रहे हैं अब टेडियोनियों से सब्सक्राइर से लette यह सब हमारे जो पार आते हैं वो सब हमारे external communication के आते हैं internal में खाली employees ही होते हैं ठीक है employees छोड़के जितने भी लोग बचे वो सबके सब्सक्राइब के external communication के ही पार्ट होते तो इस तरीके से भी आप याद कर सकते हैं तो आपका concept क्लियर है कि हाँ internal आपको दिक्कत नहीं होगी ठीक है अगे देखते हैं एक्सारनल गमिनिकेशन इस टू टाइप आउटवर्स और इंवर्ट तो ठीक है आउटवर्ट होता है इनवर्ट होता है देखते हैं क्या है आउटवर्ट all the messages that go out of the organization are outward communication they may be in the form of telephone calls telegram letter circular report advertisement press handouts speeches visits etc outward communication has significant influence on the public image and the public relation of the organization outward communication का मतलब यहां पर एक्स्टरंडल में जो आउट्वर्ड की बात करते हैं यहां पर सिंपल सा मतलब होता है जो भी कम्यूनिकेशन का जो हम मैथर्ड यूज कर रहे हैं ठीक है वह बहार जा रहा है गार ऐसे जिए उसको हम इन्वर्ड करें मतलब आउटवर्ड कहेंगे तो सिंबल सी बात है आपने किसी को टेलिफून मतलब मुबाइल पर किसी से बात किया, कोई टेलिग्राम लिखा, कोई mail लिखा, कोई letter लिखा, यह सब चीजे हम बाग कर रहे हैं बाहर वालों से और किसी न किसी तरीके से उसको बाहर हम communicate भी कर रहे हैं, ठीक है, जैसे एक्जाम्पल लेते हैं, हमें अपने customers को कोई समान बेशना है, हमने उस को अपना प्राइस कोड किया कि हमें इस प्राइस पे ये प्रोड़क्ट चाहिए तो ये भी आपका आउटवर्ड कम्यूनिकेशन में आएगा नेक्स्ट मान लीजे कोई एडवर्टीजमेंट हम करना चाह रहे हैं तो वो भी एक तरीके से आपका कियो 쌓क यहां पर हम अपनी इन्फोरमेशन बाहर डिलेवर कर रहे हैं तो यह सारा जो भी चीज हम बाहर डिलेवर करते हैं वह सुमारी आउटवर्ड communication का पार्ट होता है ठीक है यह पढ़ना important क्यों है को कि external communication के सब parts है तो इसको पढ़ना है और समझना भी अच्छे से ठीक है company के बाहर जो भी चीज़ें communicate हो रही है उसको outward कहते हैं अब inward में क्या चीज़ आएंगी all the messages received by the organization from the outside are inward जैसे हमने बाहर communicate किया तो उसका reply तो आएगा ना हमारे पास है भाई हमने quotation बोला कि हमें यह raw material इस प्राइज में चाहिए हमने mail किया अपने किसी भी supplier को तो यह तो outward हो गया फिर outward का जब reply आता है तो अब बाहर के लोगों से ही बात हो रही है मैंने बता ना अंदर के लोग का मतलब employees इंप्लोईज चोड़कर यतने बीन से बाहर के लोगों है ठीक है तो अब बाहर के लोगों से जब बात हो रही है तो वह reply करेंगे तो वह आपका आएगा इनवर्ड कम्यूनिकेशन में ठीक है तो सारा कुछ जितना भी बाहर से चीजे हमारे कंपनी में आ रही है कोई भी इनफॉर्मेशन जो हमारी कंपनी में बाहर से आ रही है वह हम इसको इनवर्ड कम्यूनिकेशन कहेंगे चाहिए वो नियूस पेपर प्रिंट हो रहा है कु Tut in World Communication अब कैसे कैसे मिलेगा तेलफोन कॉल टेलेक्स मैसेच लेटर तेलीग्रम अबॉर्ण सर्कुलर जनरल मेगजिंस विजिविष ब्राव विजिद ब्रावसर्स एक्टरा आपने आप तो अब्रकुर्ण अबॉर्ण communication. They have to be recorded, studied, replied to acted upon the stood. Invert communication provide valuable information to the organization. To clear है ये भी. अब आते हैं next. अब देखते हैं advantage क्या है? हमारे external communication का. Advantage of external communication. External communication can be used to inform different stakeholders about the working performance and the future plans of the company. External communication जर्रूरी क्यों है? भाई हमको investors चाहिए ठीक है? अलगाद अग लोग हमारे company में invest करें हमें अच्छे suppliers चाहिए तो अब company के बारे में जब आप लोगों को बता हो कि नहीं तो लोग कैसे invest करेंगे लोग कैसे आपको सस्ते में समान देंगे तो यह सब भी चीजे जरूरी होती है तो इसी लिए external communication का advantage है कि हम अपने क्या बोलते हैं business को और ज़्यदा बेटर बना सकते हैं अपने performance अपने future plans लोगों को बता के next आते हैं it helps to improve public image and the goodwill of the company तो public image भी इंप्रूव होता है और साथ ही साथ company का goodwill भी बढ़ता है कैसे देखिए जब आपके company का performance लोगों को पता चलेगा तो एक public image बनेगा ठीक है मार्केट पर goodwill आएगी आपकी आपको लोग approach करेंगी कि हाँ आपको भी हम raw material sell करें अच्छे प्राइस पर यह सब benefits जो हैं वह आपको मिलती है अब आते next it can be used to meet reporting requirements under the different laws अब यह कहा है it can be used to meet reporting requirement under different law मतलब जरूरी भी है जैसे अब companies act 2013 है अब उसके according जो भी आप business कर रहे हैं अगर आपकी public company है ठीक है एक particular segment की company है जैसे लिस्टेट company है public limited ने प्लस लिस्टेट है तो आपको यह करना ही पड़ेगा next it can provide useful feedback about the views and expectations of the stakeholders आपको मिलता है एक अच्छा feedback अकर आप external communication पर बिलीव करते हैं अपने बहुत अच्छे तरीके से external communication करते हैं तो सबसे अच्छी बात क्या है कि आपको market में आपकी क्या value है वह feedback से पता चल जाता है तो आप अगर feedback को अच्छे से समझते हैं तो आप अपने company को और अच्छा कर देंगे तो यह भी एक फायता है external communication का proper feedback आपको मिलता है ताकि अपने चीजों को और आप बेटर कर सकें अब आते हैं disadvantage में external communication required more planning so it is a time consuming अब external communication को time consuming भी कहा गया है क्योंकि planning तो चाहिए आप बिना planning के external communication कर नहीं सकते time consuming तो है सारा प्रोफार्मा सारा फॉर्मेट सब तुछ आपको आप पर build-up करना होता है तभी जाके आपका communication हो पाता है नेक्स आते है it is not possible to maintain sorry external communication is more expensive than the internal communication अब देखे time consuming तो expensive तो हो गई आप कोई भी काम करने के लिए उतना तो आपको पैसे employees को देने ही पड़ेंगे ठीक है तो time consuming के तो साथी साथ expensive अपने आप ही होगा अब आते next it is not possible to maintain secrecy there is the possibility of leakage of the business secret अब कभी अगर आपका communication effective नहीं है तो यह आपके लिए problem भी हो सकता है आप चीजों को secret नहीं रखेंगे ठीक आप चीज बाहर ही बता दे रहा है ठीक तो internal communication external communication भी एक level तक आपको समल के करना होता है कि कौन सी बाते बाहर शेयर करनी है कौन सी बाते नहीं शेयर करनी है यह सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना होता है next है in case of wake message or misinterpretation by the outsider the communication image may suffer अब देखिए कभी कभी क्या होता है कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो बाहर नहीं बतानी चाहिए ठीक है तो जो कि हमारे company को नुक्सानात पहुचा सकती है तो यह सब चीज़ आपको समल के करना होता है ठीक है ताकि आपका जो एक image है वो build up होता रहे अगर आप उस चीज़ें को समल के नहीं करते हैं तो कहीं ने कहीं आप सफर करते हैं तो यह भी एक problem है कि आप चीज़ों को distinguish करिए कि कौन से चीज़ें बाहर बतानी है कौन से चीज़ें बाहर नहीं बतानी है उसके हिसाब से आप उस चीज़ें को करेंगे तो जदा सही रहेगा थैंक यू स्टुटेंट्स फर वाचिंग प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए थैंक यू